हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 21 दिसंबर 2020 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पे लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हमारी नेबरिंग कंट्री नेपाल के बारे में। नेपाल में पॉलिटिकल कुछ इश्यूज़ की वजह से फिर से इलेक्शंस कंडक्ट होंगे और इलेक्शन से ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है भारत और नेपाल के रिसेंट रिलेशनशिप में क्या-क्या कुछ चीज़ें हुई है। उन सबसे पहले हमें नेपाल की ज्योग्राफिकल लोकेशन के बारे में पता होना चाहिए और अगर पता है तो हमें ये भी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कौन-कौन से मेजर स्टेट इंडिया के टच करते हैं। उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, सॉरी यूपी, यहाँ से बिहार, वेस्ट बंगाल भी टच करेगा थोड़ा सा, इसके बाद सिक्किम। ये स्टेट जो है भारत के आ, नेपाल को टच करेंगे। इनके अलावा नेपाल क्योंकि कई वजह से इस टाइम न्यूज़ में है और काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारे लिए है, अगर आप इसको थोड़ा सा रिड्यूस करेंगे तो आप देखेंगे चाइना और इंडिया के बीच में लाइक एक बफर स्टेट की तरह नेपाल दिखेगा, यानी दोनों के बीच में एक इम्पॉर्टेंट बफर स्टेट रहेगा नेपाल कंट्री रहेगा। और रिसेंटली कई सारी चीज़ें हुई हैं नेपाल में, जैसे माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है पॉइंट एट सिक्स इंक्रीज हुई। इनके अलावा अगर आप देखेंगे तो कई सारी चीज़ें भारत और नेपाल के रिलेशन में, जैसे कुछ एरियाज़ को उन्होंने एक पॉलिटिकल मैप रिलीज़ किया था जिसमें भारत का उत्तराखंड का कुछ रीजन जो अपने उसमें मैप में शो किया और इन्होंने सिंगोले की जो ट्रीटी थी हमारे हिस्ट्री के अंदर उसका उन्होंने हवाला दिया था कि इस तरह के इस तरह का फैक्ट उन्होंने दिया था कि ये रीजन जो है वो हमारे एरिया के अंदर पड़ेगा। उसके बाद हमारे फॉरेन सेक्रेटरी साहब हैं वहाँ पर विजिट किए, उन्होंने कुछ डिस्कशन किया और उन सब के बावजूद अब यहाँ पर नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने एक तरीके से कहा कि पार्लियामेंट को डिसॉल्व किया जाए और इलेक्शंस जो है फिर से कंडक्ट करवाया जाए। नेपाल के इस टाइम प्राइम मिनिस्टर है के पी शर्मा ओली और वहाँ के प्रेसिडेंट जो है वो कौन है, विद्या देवी भंडारी वहाँ की प्रेसिडेंट है। इनके अलावा यहाँ पर क्योंकि इन एक इश्यूज़ था इनका पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे उनके साथ और अब जो प्राइम मिनिस्टर है प्राइम मिनिस्टर ओली और इससे पहले प्रचंड जो थे प्रचंड दहल उनके साथ इश्यूज था। और जैसे ही ये अनाउंसमेंट हुआ जो प्रचंड दहल के सपोर्टर्स माने जाते हैं मिनिस्टर्स, उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया और ये माना गया कि 2017 के अंदर जो इलेक्शन हुआ था 275 मेंबर्स की प्रतिनिधि सभा या रिप्रेजेंटेटिव काउंसिल्स को लेकर, रिप्रेजेंटेटिव असेंबलीज को लेकर वो पाँच साल के लिए बनी थी या पाँच साल के लिए ये एक तरीके से इलेक्शन पूरा प्रोसेस होना था, लेकिन उससे पहले ही डिसॉल्व कर दिया गया क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव इश्यूज है। तो पूरी फोर्स वहाँ पर क्विक क्विक एक्शन फोर्सेज को जो है डिप्लॉय किया गया ताकि किसी भी तरह का प्रोटेस्ट को या इस तरह का कोई भी चीज़ें होती तो उसको काउंटर किया जा सके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फ्रंट पेज पे न्यूज़ थी। आगे चलेंगे। इसके बाद यहाँ पर पेज नंबर टेन पे दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं जो न्यूज़ है जो हमें कवर करनी है। पहले India to bring more nation into coastal radar network के बारे में बात है कि भारत जो है, भारत सरकार और भारत की जो एजेंसीज हैं जिसमें नेवी है या जितनी भी आप देखेंगे वाटर को रिलेटेड जो भी एजेंसीज काम करती है, कोस्टल गार्ड से लेकर सारी चीज़ें। कोस्टल रडार सिस्टम्स को डिप्लॉय किया जाएगा कहाँ पर? मालदीव्स, म्यांमार, बांग्लादेश, अभी उनमें भी इंक्लूड किया जा रहा है, यानी पहले से जो फैसिलिटीज़ हैं। और इसका पर्पज़ क्या होता है? बेटर कोऑर्डिनेशन हो, रियल टाइम मॉनिटरिंग इसमें की जा सके इंडियन ओशंस के अंदर, ठीक है। इसमें मालदीव्स, म्यांमार और बांग्लादेश इनको भी इंक्लूड किया जाएगा। इससे पहले मॉरिशस, सेशल्स, श्रीलंका इनको पहले से ही इसमें इंक्लूड किया गया है। इसके बाद अब बातचीत हो रही है कि मालदीव्स के साथ, म्यांमार के साथ, बांग्लादेश इवन थाईलैंड के साथ भी डिस्कशन किया जा रहा है कि इस जो ये सिस्टम है यानी नेशन जो है वो कोस्टल रडार नेटवर्क के अंदर इंक्लूड किए जाएँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि छब्बीस ग्यारह में जब मुंबई में अटैक हुआ, टेरर अटैक, उसके बाद नेवी ने information management and analysis centre बनाया था गुरुग्राम के अंदर और ये एक नोडल एजेंसी रहेगा इस तरह की डेटा फ्यूजन्स को लेकर। इनके अलावा अगर आप देखेंगे 22 कंट्रीज़ जो ऑलरेडी इसमें एग्रीमेंट हो चुका है, 36 कंट्रीज़ के साथ जो है एग्रीमेंट होना है। इसमें मल्टीलेटरल भी है, बायलेटरल भी है, यानी द्विपक्षीय बहुपक्षीय अलग अलग तरह का इसमें एक तरीके से एग्रीमेंट है। इनके अलावा इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर्स को लेकर इन भारत का जो इंडियन ओशियन रीजन्स में इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर है। इनके अलावा इंटरनेशनल लाइजन ऑफिसर्स के बारे में बात हो रही है, जिसमें फ्रांस, जापान, यूएस ऑलरेडी इसमें पार्ट हो चुके हैं। इनके अलावा ये एक प्रो, प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कि कोस्टल रडार चैन डेवलप की जाए, जिसमें 46 कोस्टल रडार स्टेशन उन्होंने पहले से डिप्लॉय की है और और ज़्यादा इसमें इंक्लूड किया जा सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये पूरा पर्पज़ क्या है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या ये जो ये इस तरह का जो रडार सिस्टम का एस्टेब्लिशमेंट करने की बातचीत करते हैं, तो यहाँ पर पूरे रीजन्स में देखिए मुंबई में जो टेरर अटैक हुआ वो कहीं ना कहीं ओशन के थ्रू अटैक करने की कोशिश की, एंट्री करी उन्होंने टेररिस्ट ने, ठीक है। और यहाँ पर इसको पूरे सिस्टम को अगर हम सस्टेन करेंगे या बेटर इन्फॉर्मेशन होंगे, कोऑर्डिनेशन होगा इन कंट्रीज़ के बीच में, तब एक बेटर जो है वो रिजल्ट या इस तरह की चीज़ों को या काउंटर टेररिज्म को जो है वो तरीके से काउंटर किया जा सकता है या इस तरह की घटनाओं को रोका जा सकता है, राइट। इसलिए यहाँ पर इस तरह का ग्रुप्स को के बारे में डेवलप करने के बारे में बातचीत होती है। इसके बाद इस पेज पर एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, भारत और अमेरिका के रिलेशंस को एनालिसिस किया गया पिछले चार साल में जो डोनाल्ड ट्रंप का जो टेनर टेन्योर रहा या एक तरीके से उनका कार्यकाल रहा, तो उनके बारे में एनालिसिस किया गया है कि बहुत सारी चीज़ें हुई है, बहुत सारी चीज़ें पेंडिंग है। इन सब के बीच में ट्रेड सैंक्शन से लेकर न्यूक्लियर एनर्जी जो है ये कहीं ना कहीं ये हैंग फायर में एक तरीके से उनमें प्रॉपरली अभी भी रिजोल्यूशंस नहीं हुआ है। तो कई सारी चीज़ें हैं। ये समय जब एक मंथ से भी कम हो रह गया जब डोनाल्ड ट्रंप जो है उनका टेन्योर या उनका कार्यकाल ख़त्म हो जाएगा और नए प्रेसिडेंट बन जाएंगे जो बाइडन 20 जनवरी 21 जनवरी के आसपास। तो रिसेंटली कई सारी चीज़ें हुई। यूएस के एम्बेसडर जो है भारत में केनाथ जस्टर, उन्होंने भारत के DEFENCE minister Rajnath Singh, petroleum and natural gas minister Dharmendra Pradhan और नीति आयोग के चीफ चीफ जो है उनसे अमिताभ सीईओ है, चीफ तो नहीं कहूँगा, नीति आयोग का चीफ लिखा हुआ है ना, लेकिन चीफ इसमें एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बोल सकते हैं, सीईओ है अमिताभ कांत, उनसे बात करी, फेयरवेल्स को लेकर बात हुई और भारत और अमेरिका के रिलेशनशिप में चार साल में क्या चीज़ें हुई उनके बारे में डिस्कस किया। इनके अंदर डिप्लोमेटिक से लेकर DEFENCE, DEFENCE से लेकर कमर्शियल, एनर्जी, हेल्थ, लगभग सभी एरियाज़ पर बात हुई। इनके अलावा पॉसिबल वेवियर्स जो है जिसमें ट्रेड नेगोशिएशन है, न्यूक्लियर डील्स है, इसमें ये कहीं ना कहीं ये चीज़ें पेंडिंग रहेगी, लेकिन अनफिनिश्ड बिजनेस का एक टाइटल दिया गया यहाँ पे, ठीक है। इनके अलावा कई सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर बताया गया 2018 के अंदर यूएस कांग्रेस ने अमेंडमेंट किया था countering America's adversaries through sanction act, जिसमें भारत ये कोशिश करने वाला था कि S four hundred missile system जो रशिया से हम परचेज करेंगे उसमें यूएस जो हमें कुछ रिलैक्सेशन दे, कुछ हमें छूट दे, ठीक है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे रिसेंटली हमने देखा टर्की पर उन्होंने सैंक्शन लगाया कि उन्होंने रशिया से S four hundred missile system खरीदा और एक तरीके से वार्निंग भी दी कि अगर यूएस का कोई पार्टनर रशिया से ट्रेड डील खासकर DEFENCE डील्स में पार्टिसिपेट करता है तो उनके खिलाफ सैंक्शन लगाए जा सकते हैं। लेकिन भारत को कहीं ना कहीं छूट देने के बारे में उम्मीद थी कि भारत को वो लोग छूट देंगे, क्योंकि भारत के रिलेशन जो है अमेरिका से काफ़ी अच्छे हुए, काफ़ी पॉजिटिवली चेंज हुए हैं। इनके अलावा कई सारी चीज़ें हुई है, जैसे S four hundred missile system से लेकर Sukhoi S thirty five fighter jet जो है ये प्रॉब्लमेटिक बन गए हैं भारत और यूएस के DEFENCE सिस्टम्स के रिलेशन को लेकर। और यूएस ये मानता है कहीं ना कहीं ये DEFENCE सिस्टम जो है यूएस का उसको काउंटर करने के लिए इस तरह के कहीं ना कहीं जो DEFENCE एग्रीमेंट्स हो रहे हैं वो उनको चैलेंजिंग हो सकते हैं उनके लिए, राइट। इनके अलावा कई सारी चीज़ें हैं, जैसे ये भी माना जा रहा है कि जो बाइडन जो है जब ऑफिस को जो है वो ऑफिस में जो शुरू करेंगे अपना कार्यकाल, अपना टेन्योर शुरू करेंगे, तब भारत को छूट दी जा सकती है जब टू ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर S four hundred missile system की डिलीवरीज होंगी या उनको भारत में भेजा जाएगा। खैर ये आने वाले टाइम में पता चलेगा इसका होगा क्या, इसमें क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन ये ये सही है कि भारत और अमेरिका के बीच में डोनाल्ड ट्रंप का जो टेन्योर था वो कह सकते हैं कि अच्छे रिलेशनशिप वाला टेन्योर था। कुछ कंसर्न है वो हर एक कंट्रीज़ के साथ होते हैं, जैसे हमने इंग्लैंड के साथ ही पढ़ा था रिसेंटली कि इंग्लैंड के साथ रिलेशन भले ही अच्छे हो, कुछ कंसर्न्स हैं, ठीक है, जैसे जैसे इकोनॉमिक फ्यूजिटिव ऑफेंडर्स को लेकर हो या आर्थिक भगोड़े या आप सीधा सीधा विजय माल्या बोल सकते हैं, ठीक है, इनको लेकर कंसर्न्स हो। इसी तरीके से अमेरिका में भी कुछ concern, for example generalise system of preference था। ये जो सिस्टम है इसके तहत भारत के बहुत सारे आइटम्स को एक तरीके से रिलैक्सेशन मिलती थी अमेरिका में जब वो जाते थे एक तरीके से। और भारत और अमेरिका के बीच में जो ट्रेड डेफिसिट है वो इतना नहीं है, वो भारत के फेवर में पॉजिटिवली है, ठीक है, as compare to China, right. इसके अलावा 2019 में जो डिफरेंसेस हमने देखा कि इसका मेडिकल डिवाइसेस पर, डेयरी प्रोडक्ट्स पर और आईटी प्रोडक्ट्स पर, क्योंकि ये सिस्टम अगर प्रेफरेंस नहीं मिलेगी या छूट नहीं मिलेगी या रियायत नहीं मिलेगी इंडियन प्रोडक्ट को, तो कहीं ना कहीं इश्यूज होगा। इसके अलावा कई सारी चीज़ें हैं, जैसे भारत और अमेरिका के बीच में एक तरीके से न्यूक्लियर जो है वो रिएक्टर सेटअप करने के बारे में आंध्र प्रदेश में बारे में बातचीत होना हो, या डोनाल्ड ट्रंप रिसेंटली फरवरी 2020 के अंदर भारत के अंदर आए थे और सिविल लाइबिलिटीज़ लॉज के बारे में उन्होंने कुछ कंसर्न जताया कि भारत के अंदर जो न्यूक्लियर से रिलेटेड जो लॉज हैं वो एक तरीके से कुछ प्रॉब्लमेटिक कुछ कंसर्न्स उनके हैं। इनके अलावा कई सारी चीज़ें हों, for example Pakistan and China के साथ रिलेशनशिप को लेकर हो, इन सब के बावजूद भारत और अमेरिका ने कई सारी चीज़ें हुई। फॉर एग्जांपल पर्सनल मीटिंग्स भी हुई, जैसे हाउस्टन के अंदर और अहमदाबाद के अंदर मिस्टर ट्रंप और मिस्टर मोदी उन्होंने एक तरीके से एंगेजमेंट किया, लार्ज गैदरिंग को, ह्यूज क्राउड्स को बोल सकते हैं। इन सब के बावजूद मिलिट्री एक्सचेंज हुए, जिसमें ये चार एग्रीमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें G S O M I A है, लेमोवा है, कोमकाशा और बी ई सी ए जो रिसेंटली एग्रीमेंट हुआ है, चार के चार ये फाउंडेशनल एग्रीमेंट माने जाते हैं। और भारत को स्ट्रेटजिक ट्रेड ऑथराइजेशंस का इन्होंने एक तरीके से ग्रांट किया, एक दर्जा दिया, एक तरीके से टैग दिया। इनके अलावा भारत और चाइना के बीच में रिसेंटली जो इंडियन एंड चाइनीज ट्रूप्स के बीच में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के में जो इश्यूज हुआ, उन सब में इंटेलिजेंस शेयरिंग को लेकर एंड क्विक प्रोक्योरमेंट को लेकर, यानी जल्दी जल्द से जल्द जो है अगर मटेरियल चाहिए DEFENCE को लेकर वो प्रोक्योरमेंट कर सकते हैं। और इन सब के अलावा भारत और अमेरिका जो है क्वाड के इंपॉर्टेंट पार्टनर है। क्वाड में चार कंट्रीज इस टाइम है, जिसमें जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और यूएस। ऑस्ट्रेलिया का इस बार पहली बार पार्टिसिपेट करना ये दिखाता है कि क्वाड ग्रुप कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। इसके बाद हम चलेंगे पेज नंबर थर्टीन पर, जो कि वर्ल्ड सेक्शन है। और वर्ल्ड सेक्शन में पर्टिकुलर न्यूज़ कोई नहीं है जो हम यूज़ करेंगे, लेकिन कई सारी चीज़ें हैं। जैसे जो बाइडन का इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जो बाइडन बहुत एक्टिवली काम करते हैं एज के बावजूद, और एक स्ट्रगल बेस्ड उनका ये प्रोसेस रहा है। 2015 में जब पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, तब बराक ओबामा के टाइम पे वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे थे। और क्योंकि क्लाइमेट डील जो हुई थी, पेरिस एग्रीमेंट डील, उसमें अमेरिका उस टाइम था, बाद में डोनाल्ड ट्रंप ने उससे बैक ऑफ कर लिया था, एक तरीके से विड्रॉल कर लिया था। तो यहाँ पर बताया गया कि उन्होंने एनवायरनमेंट एंड एनर्जी को को लेकर जो है अपना एक एजेंडा सेट किया कि कैसे जो है वो क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट को लेकर जो काम करेंगे। इनके अलावा उन्होंने कहा कि हमारे पास टाइम नहीं है वेस्ट करने के लिए, और हमें एनवायरमेंटल टीम उन्होंने अपनी बनाई, कैसे हम काम करेंगे लो इनकम ग्रुप के साथ, कैसे हम फॉसिल फ्यूल्स पोल्यूशन को कम करेंगे, और सबसे इंटरेस्टिंग जो है कैसे हम क्लाइमेट चेंज जैसी चीज़ों को फेस करें, कैसे रेजोल्यूशन इसके लिए निकालेंगे, इसके बारे में बात किया गया। उन्होंने कहा कि ब्रिलियंट, क्वालिफाइड और टेस्टेड इस तरह की टीम वो बनाने जा रहे हैं, और इस टीम का पर्पज़ सेम होने वाला है कि कैसे पूरी दुनिया के अंदर क्लाइमेट चेंज को हम कंट्रोल करें, कैसे जो है दुनिया भर की जनरेशन्स को हम बचा सकें, किससे क्लाइमेट चेंज के जो नेगेटिव या एक तरीके से बहुत नेगेटिव एक्सट्रीम जो इम्पैक्ट हो सकते हैं और कैसे अमेरिका और दूसरी कंट्रीज एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर सकती है। क्लीन इंडस्ट्रीज़ पर बात हुई, कैसे जो है वो फॉसिल फ्यूल्स के बजाय क्लीन इंडस्ट्री पर हम लोग काम करेंगे, राइट। इन सब के बावजूद ये माना जा रहा है कि अमेरिका जो है वो पेरिस क्लाइमेट डील में फिर से पार्टिसिपेट होगा और भारत के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि भारत दो चीज़ों को लेकर, चाहे वो इंडिया इंटरनेशनल सोलर अलायंस को लेकर हो या भारत, क्योंकि भारत उन कंट्रीज़ में से एक है जो इस एग्रीमेंट के तहत एक फाइनेंशियल सपोर्ट, टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट जो हासिल करेगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे तो यूनाइटेड किंगडम में न्यू वायरस फिर से वहाँ पर स्ट्रेन देखने को मिल रहा है। काबुल में, अफगानिस्तान में फिर से एक तरीके से टेररिस्ट अटैक किया गया है। अफगानिस्तान एक ऐसी कंट्री बन गई है जो बहुत अनस्टेबल या एक तरीके से वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लगातार चल रही है और उन सब के बावजूद एक पीस रेजोल्यूशन नहीं निकल रहा है। तो बॉम्ब अटैक होना, पॉलिटिकली क्राइसिस होना, तालिबान और गवर्नमेंट के बीच बातचीत हुई लेकिन उसका भी कोई रेजोल्यूशन नहीं निकल रहा, और इस तरह के टेररिस्ट अटैक जो है इस कंट्री को दुनिया की सबसे हॉस्टाइल कंट्री बना रहा है। और ये असर जो है केवल अफगानिस्तान पर नहीं, पूरी दुनिया पर, और भारत भी इससे चिंतित होगा क्योंकि भारत पर भी इसका नेगेटिव असर हो सकता है। कई सारे देश जो चाहे अमेरिका हो चाहे रशिया हो, अलग-अलग कोशिश कर रहे हैं, अफगानिस्तान भी कोशिश कर रहा है, भारत ने भी कई सारे ह्यूमैनिटेरियन यहाँ पर स्टेप उठाए हैं, यहाँ पर मदद करी अफगानिस्तान की, चाहे ट्रेनिंग हो चाहे वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने के बारे में बात हो। इनके अलावा नाइजीरिया में जो बहुत सारे बच्चों को अबडक्ट किया गया था या उनको एक तरीके से अपहरण कर लिया गया था, उनको रिलीज़ कर दिया गया है। ये एक अच्छी न्यूज़ है, दुनिया भर में कुछ कुछ चीज़ें जो है अच्छी होती है। नाइजीरिया के बारे में हम ज्योग्राफिकली पढ़ा था, फिर से मैं आपको दिखा दूँ नाइजीरिया, और जब भी कोई भी कंट्री न्यूज़ में आए तो प्लीज़ उसको ज्योग्राफिकली कवर करते रहिए। यहाँ पर आप देखेंगे नाइजीरिया और इसके आसपास ये कंट्रीज आप देखेंगे, लाइक चाड है, कैमरून है, नाइजर, बेनिन, ये कंट्रीज इसके आसपास लगी, और गल्फ ऑफ गिनी सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है। और जैसे अफगानिस्तान न्यूज़ में है तो अफगानिस्तान एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, ठीक है, इसको भी ध्यान रखिएगा प्लीज़, इसको भी आप मेंशन करिए अपने ज्योग्राफिकल एटलस के अंदर, या आप जो भी आपके पास मैपिंग के लिए बुक है, अफगानिस्तान और उसकी नेबरिंग कंट्रीज़ को ज़रूर पढ़ते रहिए। और ऐसे ही पढ़ते पढ़ते जब हम कई सारी कंट्रीज़ को कवर करेंगे तो ज्योग्राफिकली हम काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गए, और जब आंसर करेंगे तो काफ़ी चीज़ें जो मदद करने वाली हमें अपने आंसर राइटिंग सॉरी प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चंस को क्रैक करने में, ठीक है। सीधा एडिटोरियल पे जाएंगे। एडिटोरियल में दो एडिटोरियल जो है सबसे इंटरेस्टिंग है, वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन दो एडिटोरियल हम कह सकते हैं कि इंपॉर्टेंट है। पहला है द राइट कॉल, इसमें आर्टिकल में डिस्कस किया गया आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के का जो स्टेटमेंट है कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन का, उसके बाद आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट और उसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट, तीनों का एक इंपॉर्टेंट रोल का एनालिसिस किया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली फ्राइडे को जो स्टे कर दिया आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का जज जो ये चाहते थे कि जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के खिलाफ, वाई एस जगन मोहन रेड्डी गवर्नमेंट के खिलाफ, ठीक है, उसको जो है एक तरीके से वेलकम स्टेप की तरह देखा जा रहा है। पहली बात, हाई कोर्ट ने ये सारी चीज़ें क्यों करी, या हाई कोर्ट ने इस तरह की इंक्वायरी या इम्पोजिशन करना कि प्रेसिडेंट रूल वहाँ पर लगाया जाए, इस तरह की बात क्यों करी, उसके बारे में हम थोड़ा सा एक बैकवर्ड में जाएंगे, कैसे थोड़ा सा पीछे जाएंगे। यहाँ पर बात की जा रही एक अक्टूबर के बारे में। एक पर्सन है, उनके खिलाफ हाइबस कॉर्पस पिटिशन, उनके उनके लिए जो हाइबस कॉर्पस करके या बंदी प्रत्यक्षीकरण Hindi में बोलते हैं, रिट पिटिशन आप जानते होंगे आर्टिकल 32 और अगर हाई कोर्ट के कॉन्टेक्स्ट में तो <coughs> सॉरी 226 और वहाँ पर जाएगा इसमें सुप्रीम कोर्ट में 32। यहाँ पर ये रिलीज, ये जो रिट पिटिशन के थ्रू जो है इसमें सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट ने वहाँ पर कहा कि स्टेट मशीनरी जो है वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रही है, उनके खिलाफ या स्टेट गवर्नमेंट में कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन हो गया है। और इसमें एक तरीके से जुडिशियल ओवररीच का एक मामला है, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली मेंशन है कि एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और लेजिस्लेचर का क्या रोल होगा। अगर आर्टिकल 356 की बात करें, जो प्रेसिडेंट रूल की बात करते हैं, तो ये एक एग्जीक्यूटिव फंक्शन है, जुडिशरी का फंक्शन नहीं, यानी ये जो है वो कार्यपालिका डिसीजन लेगी, प्रेसिडेंट और गवर्नर ये डिसीजन लेंगे कि वहाँ पर स्टेट मशीनरी फंक्शन कर रही है कि नहीं कर रही है। इनके अलावा सुप्रीम कोर्ट का क्लियरली एक जजमेंट है एस आर बोम्मई केस के अंदर, जिनमें नाइन मेंबर की बेंच ने डिसीजन लिया था कि आर्टिकल 356 का यूज जो है काफ़ी रैशनल होना चाहिए, ऐसे नहीं कि कुछ भी करके आप इसका यूज़ कर लेंगे, आपको ग्राउंड सिचुएशन बतानी पड़ेगी और क्या कंडीशंस उसके लिए है। इनके अलावा ये आपको पार्लियामेंट से भी होना चाहिए। इसके अलावा जुडिशियल रिव्यू की जो बात करते हैं किसी भी चीज़ को लेकर, जुडिशियल रिव्यू में आपको जो है वो इस तरह के रिव्यूज़ करने की रिक्वायरमेंट नहीं, आप इस तरह के रिव्यूज़ नहीं कर सकते कि वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल एक तरीके से ब्रेकडाउन है। और इसी तरीके की बात चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है उन्होंने कहा कि ये जो जजमेंट आई है हाई कोर्ट की, ये कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करने वाली है, ये एक तरीके से ऐसा लगता है कि ये जजमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं थी, इस तरह की चीज़ें वहाँ पर देखने को मिल रही है। पूरा का पूरा केस है क्या बेसिकली, अगर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट में कई सारी चीज़ें हुई है और आंध्र प्रदेश के जो गवर आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट है जिसमें चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी और वहाँ के हाई कोर्ट, इनके बीच में इश्यूज है। इनके अलावा रिसेंटली उन्होंने एक लेटर लिखा था, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कंप्लेन किया था कि जो हाई कोर्ट का एटीट्यूड है उनकी गवर्नमेंट के खिलाफ वो सही नहीं है और एक कंट्रोवर्शियल रिलेशनशिप कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट सॉरी जुडिशरी के बीच में और लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव के बीच में, ये एक अच्छा तरीका नहीं है। इसके अलावा हाई कोर्ट ने रिसेंटली सीबीआई को प्रोब करने की भी एक तरीके से ऑर्डर दे दिया था कि सोशल मीडिया कैंपेन उनके खिलाफ चलाया जा रहा है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली ये कहा है कि फ़िलहाल इस ऑर्डर पर स्टे रहेगा और इमीडिएटली इसको जो है वेकेशन के बाद पूरे केस को सुना जाएगा। तो इस तरह के जो जजमेंट हाई कोर्ट्स के आए हैं ये कहीं ना कहीं जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर के बीच में कुछ डिफ़िकल्टी या जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिक चीज़ें हैं सेपरेशन ऑफ पावर्स, उसका कहीं ना कहीं वॉयलेशंस कर रहे हैं। तो इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट का जो इंटरवेंशन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था और सुप्रीम कोर्ट ने लॉजिकली इंटरवेंशन किया कि इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए और हाई कोर्ट और सुप्रीम जो गवर्नमेंट के बीच में अगर कोई इश्यूज है उसको रिजोल्व करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का आगे आना काफ़ी इंपॉर्टेंट था।
इसके बाद सेकेंड आर्टिकल है laying the foundation for faster growth. ये लिखा है सी रंगराजन ने, काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है इकोनॉमी के लिए और काफ़ी आप जानते भी होंगे इनके बारे में। तो यहाँ पर बात की गई है laying the foundation for faster growth की फास्टर ग्रोथ रेट हम कैसे हासिल करेंगे 2021-22 में या 22-23 में आने वाले टाइम में। तो यहाँ पर बात की गई कि पेंडेमिक जो था, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक अभी भी है और चल रहा है, तो उसने सबसे ज़्यादा किसी चीज़ को इम्पैक्ट किया है तो वो है किसी भी दुनिया, किसी भी देश की इकोनॉमी। हालांकि कुछ देश अभी भी पॉजिटिवली होंगे, ग्रोथ कर रहे होंगे, लेकिन ओवरऑल पूरी दुनिया एक तरीके से नेगेटिव ग्रोथ रेट के साथ आगे बढ़ी। इसमें बताया गया कि 2020-21 में अगर आप एस्टिमेट करेंगे ओवरऑल तो 8% के आसपास कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल सकता है, अप डाउन हो सकता है, ठीक है। तो अलग-अलग एजेंसीज का अलग-अलग इसमें एनालिसिस है, तो एक जनरली मान लेते हैं कि 8% का कॉन्ट्रैक्शन हमें देखने को मिलेगा, कमी देखने को मिलेगी। तो इसको कवर करने के लिए ज़रूरी कि 2021-22 में 8% की ग्रोथ रेट हो, यानी उसको काउंटर करने के लिए ज़रूरी एक लेवल बन जाए कि हाँ भाई कुछ नुकसान हुआ तो अगले साल उसको कवर अप कर सके। तो यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं। 2020 का जो अंतिम फेज़ है, लगभग 10 दिन रह गए, 2020 खत्म होने वाला है और ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशंस हमारे सामने है। इकोनॉमिक क्राइसिस हम फेस कर रहे हैं, जिसमें नोवल कोरोना वायरस से लेकर पेंडेमिक इकोनॉमी को लेकर हो या इसमें इकोनॉमी से लेकर हमारे रिसेंटली इंडियन इकोनॉमी के परफॉर्मेंस में अगर आप बात करेंगे क्वार्टर वन और क्वार्टर टू, उसमें 23.9% और सेवन फाइव, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट की कमी देखने को मिली, डिक्लाइन देखने को मिला। लेकिन अगर आप इसको एनालिसिस करेंगे, डिक्लाइन के नंबर को एनालिसिस करेंगे तो कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट है, ऐसा नहीं कि एक तरीके से कंटिन्यू ये डाउनफॉल हो रही है। तो यहाँ पर इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन से अगर माइनस सेवन पॉइंट फाइव है तो ये नहीं कहेंगे कि इकोनॉमी ने बहुत बड़ा परफॉर्म कर दिया, लेकिन इकोनॉमी जो है as compare to first quarter और सेकंड क्वार्टर के अंदर अच्छा परफॉर्म कर रही है। नया साल आने वाला है तो कई सारी चीज़ें हो सकती है भारत के लिए। 2020-21 अच्छा नहीं रहा और दुनिया के लिए भी अच्छा नहीं रहा, तो इसमें कई सारी चीज़ें होंगी। पहली बात कि हमारी इकोनॉमी 2020-21 में कैसे कि, कितनी बैड परफॉर्म करेगी, 2021-22 में क्या प्रोस्पेक्टिव्स हो सकते हैं और आने वाले मंथ्स में मॉनेटरी पॉलिसीज़ क्या हो सकती है। इनके अलावा जो फरवरी के अंदर बजट आएगा उसमें क्या चीज़ें हो सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ताकि एक एनवायरनमेंट बने ट्रेड को लेकर, इन्वेस्टमेंट को लेकर और उन, उन सब के बीच में ये सारी चीज़ें जो भारत को मदद करें। और इनका फोकस होना चाहिए किसको, रिफॉर्म्स को लेकर या एक तरीके से इकोनॉमिक रिवाइवल को लेकर जो है वो फोकस होगा। इनके अलावा अगर आप देखेंगे 2020-21 के परफॉर्मेंस को एनालिसिस करें तो जीडीपी का नंबर जो है उसमें कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला और ऐसा फील होता है कि 2011-12 वाले पीरियड्स में हम लोग थे जहां पर कॉन्ट्रैक्शंस के बाद जो हमारे डेटा आया। लेकिन अभी जो है हम, इन्होंने कहा कि मेरा पर्सनल एस्टिमेट और डी के श्रीवास्तव, ये दो लोगों का एस्टिमेट है कि क्वार्टर फोर के अंदर जो है पॉजिटिवली इंक्रीज, इंक्रीज होगा। भले ही क्वार्टर थ्री में पॉजिटिवली इंक्रीज ना हो, कमी देखने को मिले, लेकिन क्वार्टर फोर के अंदर पॉजिटिवली ग्रोथ रेट देखने को मिलेगी।
और ओवरऑल जो कॉन्ट्रैक्शन होगा पूरे 2020-21 में फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर का मतलब आप 1 अप्रैल से 31 मार्च तक कंसिडर कर सकते हैं, इसमें 6 से 7% तक होगा। <clears throat> ठीक है, इनके अलावा इन्होंने कहा कि कई सारे इंडिकेशन है, जैसे गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स में इंप्रूवमेंट हो, कलेक्शंस को लेकर हो, कोल, स्टील, सीमेंट इनमें एक पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रही हो, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रही हो और प्राइवेट सेक्टर का कुछ इसमें कह सकते हैं इंप्रूवमेंट हो। हालांकि कुछ कंसर्न जैसे हॉस्पिटलिटी सेक्टर है, जैसे होटल है, इस तरह के सेक्टर या टूरिज्म है, उनमें कमी है। इट विल टेक टाइम, ये टाइम लेगा रिकवर करने के लेकर, लेकिन अभी भी अगर आप देखेंगे सिक्स टू सेवन परसेंट के आसपास जो है हमारी इकोनॉमी में कमी देखने को मिल सकती है। ये जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने एनालिसिस किया था, एस्टिमेट किया था कि इंडियन इकोनॉमी जो है टेन पॉइंट थ्री परसेंट होगी, उससे काफ़ी कम होगा। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी इसी तरीके मानता है कि कॉन्ट्रैक्शन में कमी होगी, क्योंकि जो क्वार्टर टू के डेटाज आए हैं और रिसेंटली कई सारे डेटा जिसमें जीएसटी कलेक्शन है, आई आई पीज़ के हो, इंडिया इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन या कोर इंडस्ट्रीज़ के जो डेटाज है, उस सबसे एक एनालिसिस मिलता है कि कहीं ना कहीं इकोनॉमी में रिवाइवल है, इकोनॉमी में कुछ चेंजेस पॉजिटिवली हो रहे हैं। तो सिंपल से इन्होंने बात कही कि अगेन एट परसेंट की एटलीस्ट हमें ग्रोथ रेट चाहिए दो हज़ार इक्कीस बाईस में, अगर हमें पीछे दो हज़ार बीस इक्कीस वाला यानी जो ये साल चल रहा है उसको कवर करने के लिए। इनके अलावा कई सारे इश्यूज़ हैं जिसमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट को लेकर हो, ट्रेड को लेकर हो, और सबसे इंटरेस्टिंग है कि कैसे भारत ये हासिल करेगा, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। मॉनेटरी पॉलिसी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि उसमें डिपेंड करता है कैसे आप लिक्विडिटी प्रोवाइड करेंगे, मार्केट के अंदर सप्लाई कैसे करेंगे और इन्फ्लेशंस को कैसे डिटरमाइन करेंगे, इन सब को लेकर एनालिसिस किया जाएगा और इसके बाद पता चलेगा कैसे रिकवरी हमारी इकोनॉमी करने वाली है नेक्स्ट ईयर इन 2021 से 22 के अंदर। इनके अलावा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो, DEFENCE हो, अदर सर्विसेज में कैसे हमें फंक्शन करना है, कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना है। इनके अलावा गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। फिस्कल डेफिसिट की हमेशा बात होती है। फिस्कल डेफिसिट का मतलब है राजकोषीय घाटा, उसको कैसे मेंटेन करना है, जीडीपी के कंपेयर में कितना फिस्कल डेफिसिट जो है हम सर्वाइव कर सकते हैं, कितना अच्छा माना जाएगा, ये एक इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा नेक्स्ट ईयर की अगर हम बात करें तो उस ग्रोथ और इन्वेस्टमेंट के लिए गवर्नमेंट का इन्फ्यूजन करना इस सेक्टर के अंदर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई सारे कंट्रोवर्सीज भी रही, कई सारी चीज़ें अच्छी भी हुई, जैसे अगर आप देखें लेबर रिफॉर्म जो है ये एक अच्छा स्टेप माना जाता है इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से, राइट। और भारत की अगर अगर हम चाहते हैं कि भारत फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की ग्रोथ रेट हासिल करे दो हज़ार पच्चीस तक, तो क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में हमारी जो टोटल इंडियन इकोनॉमी थी वो टू पॉइंट सेवन ट्रिलियन डॉलर थी, तो इसका मतलब हमें लगभग नाइन परसेंट की जो ग्रोथ रेट पर ईयर चाहिए कि तभी हम हासिल कर सकते हैं। जो अगर ग्रोथ बढ़ती है तो जॉब्स एंड एम्प्लॉयमेंट बढ़ने के भी चांसेस होते हैं। तो ये कुछ पैरामीटर्स हैं जिसको इन्होंने एनालिसिस किया।
ये आर्टिकल वैसे बहुत बड़ा था, लेकिन मेन मेन जो क्रक्स है वो हमने कवर किया। आप इसमें अगर ये पीडीएफ में प्रोवाइड करवा ही रहा हूँ, आप इसको अगर चाहते हैं डिटेल में पढ़ना तो डेफिनेटली आप पढ़िए। इसके बाद सीधा क्वेश्चंस पर जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 46 है कि Who of the following organised a march on the Tanjore coast, यानी तंजोर कोस्ट पर मार्च को किसने ऑर्गेनाइज किया था सोल्ट लॉ के खिलाफ, या आप इसमें ये कह सकते हैं सिविल डिसओबीडियंस, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 वाला, ठीक है। और यहाँ पर चार पर्सनालिटी दी गई हैं, V O Chidambaram Pillai, C Rajagopalachari, K Kamaraj और एनी बेसेंट, ठीक है। क्योंकि ये मूवमेंट जो है गांधी जी द्वारा लेड किया गया था, ठीक है, और गांधी जी के इम्पोर्टेंट पार्टनर जो थे वो सी राजगोपालचारी थे और वो आते भी साउथ इंडिया से थे। तो इसमें जो राइट आंसर होगा सी राजगोपालचारी है, क्योंकि चिदम्बरम पिल्लई जो थे वो थोड़ा सा रिवोल्यूशनरी लीडर थे और एनी बेसेंट ने थोड़ा सा अपना रोल जो ख़त्म कर लिया था 1917 के बाद या 1920 से पहले पहले, जब उनका होम रूल मूवमेंट था, राइट। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा चांसेस हैं सी राजगोपालचारी की और यही आंसर राइट होगा। हालांकि दुर्भाग्य से मैंने ये आंसर आप जब मैंने एग्ज़ाम दिया था तो गलत कर दिया, पिल्लाई कर दिया था, क्योंकि उसमें लॉजिकली अप्लाई नहीं हुआ, या एक तरीके से आपको रिवोल्यूशनरीज के बारे में, आपको आ, कौन गांधी जी के साथ थे, कौन किस आ, किस ग्रुप्स के साथ थे, उसको आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा ताकि आपका क्लैरिटी रहे। इनके अलावा यहाँ पर एक स्टेटमेंट दी गई है कि एक सिटी बनाई थी south bank of tributaries of river Krishna river की, जो साउथ बैंक की ट्रिब्यूटरी, यहाँ पर तुंगभद्रा के बारे में बात की जा रही है। और ये कौन हो सकता है, यानी फाउंडेशन उन्होंने रखी थी। चार ऑप्शन दिए गए, अमोघवर्ष फर्स्ट, बल्लाल फर्स्ट और हरिहर और प्रताप रुद्र द्वितीय, राइट। तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो हरिहर होगा, सी। हरिहर क्या क्यों होगा, क्योंकि जो ये यहाँ पर बात की जा रही है एक फाउंडेड सिटीज, तो ये अगर कृष्णा और तुंगभद्रा के बीच में कोई सिटी है तो वो विजयनगर आएगी, और विजयनगर अगर एम्पायर को आप एनालिसिस करेंगे तो उसमें हरिहर फर्स्ट जो है, हरिहर और बुक्का आपको याद होगा, इन लोगों ने इसको डेवलप किया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 48 है, दो इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। यहाँ पर बोला गया the first women president of the Indian National Congress was Sarojini Naidu, और सेकंड है the first Muslim president of the Indian National Congress was Badruddin Tyabji, right. तो यहाँ पर आप देखेंगे which of the statement given above is are correct, तो इसमें दो स्टेटमेंट दी गई है। पहला अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर पहली वुमेन जो थी वो सरोजनी नायडू नहीं थी, ये थी एनी बेसेंट वुमेन प्रेसिडेंट। अगर यहाँ पर लिखा होता फर्स्ट इंडियन वुमेन, ध्यान रखिए words are very important in this examination, तो अगर यहाँ पर इंडियन लिखा होता तो सरोजनी नायडू राइट हो जाती। आई थिंक सरोजनी नायडू जो है 1925 वाले जो सेशन था कानपुर में हुआ था, I am not sure, आप चेक कर लेना। 1925 में वो प्रेसिडेंट बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की। इसके अलावा जो सेकंड स्टेटमेंट है कि फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस का वो बदरुद्दीन तैयब जी थे, तो ये स्टेटमेंट जो है सही है, तो इसका आंसर क्या होगा, सेकंड हो जाएगा, बदरुद्दीन तैयब जी, राइट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 59 है, ग्रीन क्लाइमेट चेंज के फंड के बारे में बात की गई, दो स्टेटमेंट दी गई है कि ये फंड का पर्पज़ क्या है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज है, विकासशील देश है, उनको क्लाइमेट चेंज को काउंटर करने के लिए एडेप्टेशन और मिटिगेशन प्रैक्टिसेस के लिए, यानी उनको कम करने के लिए एक फंड प्रोवाइड करेगा, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट बोल रही है कि ये United Nation Environment Programme, OECD, Asian Development Bank और वर्ल्ड bank के अंडर काम करेगा, राइट, या उसको कहीं ना कहीं फाउंडेड किया जाए, उनके द्वारा फाउंड किया गया। तो ये स्टेटमेंट जो गलत है, क्योंकि अगर आप देखेंगे यूनाइटेड नेशन, ये जो ग्रीन क्लाइमेट फंड है 2010 में United Nation Framework on Climate Change के द्वारा जो ये बनाया गया था और ये काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले करेगा पेरिस एग्रीमेंट में, जिसका टारगेट है 2 डिग्री सेल्सियस तक कंट्रोल करना। अगेन क्योंकि ये फाइनेंशियल मोबिलाइज करेगा और जो पुअर कंट्री है या जिसमें कह सकते हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज उनको फंडिंग प्रोवाइड करेगा, तो ये स्टेटमेंट गलत है, इसमें राइट आंसर केवल एक हो जाएगा। लास्ट आंसर है गांधी पीस प्राइज 2014 का दिया गया है ये, Gandhi peace prize is for Indira Gandhi peace prize is for disarmament and development 2014, ये किसको दिया गया? तो ये दिया गया था जी इसरो को, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसमें जो है, और इस बार दो दो हज़ार बीस में आई थिंक किसी ब्रिटिश सिटीजन, ब्रिटिश कोई है उनको दिया गया है, वो भी आप कवर करते रहना। इसके अलावा जो रिट पिटिशन के बारे में यहाँ पर बात की गई थी हाइबस कॉर्पस के बारे में, तो यहाँ पर आप देखेंगे हाइबस कॉर्पस या जिसको बंदी प्रत्यक्षीकरण बोलते हैं, इसमें दो तीन चीज़ें होती हैं। पहली बात कि 24 आवर के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश ना करना हो, या उन्होंने किसी लॉ का वोलेट किया हो, अरेस्ट किया हो गया इसी पर्सन को ऐसे, या कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीज़ें हो, तो उनके बारे में ये सारी चीज़ें हैं। तो आज के द हिंदू newspaper में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।